चैत्र नौरात्री दो होजा तेस एकिस या बाइस मार्च कलत सस्थापना जाने सई दिथी नौरात्री से पहले घर चरूर लाई ये एक जीच साफ्तरों में नौरात्री का बिशेस महत्व है पाचांक के अनुसार मातुरगा के नौरूपों के आरातना का या पर साल में चार बार मनाय जाता है दो बार नौरात्री परत्यक्षिरूप में मनाई जाती है तो वहीं दो बार गुप्त नौरात्री होती है चैत्र नौरात्री से हिंदो नौर्ष की सुरुवात भी होती है हर सल चैत्र नौरात्रों का अरव सुकल पत्ति पतातिती से होता है आज हमापको साल दो हजार तेज में चैत्र नौरात्री और घटा स्थापना का सहीतिती कलस स्थापना का शोमुरत, कलस स्थापना विदी, पारन कप किया जाएगा और नौरात्री के दौरान की जीजों का घर लाना शुव होता है इस बारे में बताएंगे जिस मार्च को नौमी तिती होगी 30 मार्च को नौरात्री का पारण कव होगा हिंदू पचांके अनुसार साल 2023 में चैत नौरात्री का आरंब 22 मार्च से हो रहा है जिसका समापन 30 मार्च को होगा ऐसी में पचांके अनुसार इस साल चैत नौरात्री का पारण 31 मार्च को दस्म स्वास्तिक बना ले अब इसमें साफ जल भर कर कलस में सिक्का दो सुपारी और चावड डाल कर कलस के उपरी वाग में कलावा बाल ले कलस के उपर असो किया आम के पाच पत्ते लाएं और फिर एक नारियल को लाल कपरे से लपेट कर कलस के उपर स्थापित कर दे इस तरह से घट स्थापना पुर्ण होने के बाद समस्त देवी दिवताओं का आवान कर विदिवत माता सैल पित्री की फूजा करे नौरात्री में घर आए एक चीज नौरात्री के नौ दिनों में मादुरगा के नौरालग सौरूपों की फूजा होती है वास्तु सास्तर अरुसार कुछ ऐसी चीज़े बताई गई है जिन्हें यदि आप नौरात्री से पहले घर लेकर आती हैं तो आपको मा की अद्भूत किर्पा प्राप्त होती है मन जाता है कि नौरात्री के दोरान या नौरात्री से पहले घर में सोने चांधी का शिका, माकी परतीमा, कमल का फूल, कौर या गॉम्ति चक्रे, मोरपंग केले का पोधा घर लाकर लगाना और नित्यत्न की पूझा करना और सिर्फा लाना बहुत ही सुमाने जाता है इसे साल भर आपके घर में धन्य धान के कोई कमी नहीं रहती दोस्तों आपके ये वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में जैमाता दे लिखें और हमारे चालों सस्क्राइब करें धन्यवाद दोस्तों